किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान चैनल में। एक किसान ऐसा भी, जी हाँ, एक किसान हैं श्री भूदेव सिंह त्यागी जी, जो बसी खुर्द मुजफ्फरनगर के रहने वाले हैं और कल उन्होंने मुझे एक बहुत अच्छी वीडियो भेजी है। तो मुझे ये देखकर बहुत खुशी होती है कि अब किसान भी जो कार्य कर रहे हैं और जो मेरी बातों से सहमत हैं या असहमत हैं, वे उसका प्रमाण देने लगे हैं। जी हाँ, इस श्रृंखला में ये तीसरे किसान हैं। इन्होंने मुझे बताया है कि इन्होंने किस प्रकार के पौधे खरीदे और उनकी लगभग दो साल बाद क्या स्थिति है। आइए आप भी देखिए भूदेव सिंह जी क्या कहते हैं और इसको देखने के बाद में हम फिर इसका विश्लेषण करेंगे।
नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम भूदेव त्यागी, गांव बसी खुर्द, जिला मुजफ्फरनगर से हूँ। ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ मेरा ये है कि जो अपना पौधा बेचने के लिए कुछ लोग एक गलत प्रचार कर रहे हैं कि बीजू पौधा बहुत ज़्यादा दिन में आठ साल में, कोई छः साल में बताते हैं कि फल देता है और आप हमारा कलमी पेड़ लगाइए नींबू का और उससे बहुत जल्दी ये फल देगा, या जैसी ऐसी कुछ भ्रांति समाज में वो लोग फैलाते हैं। इससे कई बार किसान भ्रमित भी हो जाते हैं। लेकिन एक तो मैं आपसे बताऊं कि मैं कोई विशेषज्ञ नहीं हूं इस चीज़ का, खाली मैंने ट्राई किया है, 120 पेड़ लगाए बीजू पौधे, और ये मेरा ट्रायल ही था कि इसमें मुझे ये पता लग जाएगा कि वास्तव में जो लोग हमें बता रहे हैं कि बीजू पौधे पे बहुत ज़्यादा दिन में फल आता है, वो बात सही है या नहीं। तो अब मैं आपको कुछ उदाहरण दूंगा अपने खेत के, इसी खेत में जो मैंने अठारह अप्रैल 2018 को मैंने ये पौधा रोपित किया था और आज 20 मार्च 2020 है, लगभग 23 महीने के आसपास का मेरा ये पौधा है। अब आप देखिए 23 महीने में इसमें आपको मैं फ्लोरिंग दिखाऊंगा कितनी फ्लावर इसमें आया हुआ है। ये देखिए, ये 23 माह का पौधा है और इस पे फूल आना शुरू हो गया है। और यही बताया गया था कि दो साल के बाद आपको कुछ पेड़ों पे फूल आएगा, जो कुछ ग्रो कम कर, कुछ ऐसे पौधे हैं जिनकी ग्रोथ अभी कम हुई, हो सकता है उनके छः महीने के बाद में भी उनमें फूल आओगा, ऐसा मुझे लगता है। अब ये देखिए, और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि मैंने इसमें क्या-क्या उर्वरक डाला या और कौन सी दवाई, मैं सब बताऊंगा आपको, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा जानकारी इसके बारे में नहीं है, लेकिन जितना मैंने किया मैं आपको वो भी बताऊंगा। ये देखिए फ्लावरिंग कितनी है। अभी मैं आपको ज़रा और पेड़ है मेरे पास उनके भी दिखाऊंगा। एक ये रहा पेड़, ये देखिए, ये फ्लावरिंग है, इस पर शुरू होगी। एक ये देखिए, ये और ये है। अब दूसरे पेड़ पे देखता हूँ, ये देखिए, ये रहा, ये ऐसे, ये और ऐसे काफ़ी पेड़ों पे ये आया हुआ है। अब आपको मैं इसमें ये बताना चाहूँगा कि मैंने इसमें पिछले दो साल में क्या-क्या डाला है। मात्र दो बार मैंने इसमें गोबर का खाद, सिर्फ दो बार, दो साल में, तेईस महीने में जो भी कहिए आप। उसके बाद इसमें दो बार डीकम्पोजर का मैंने छिड़काव किया है, सिर्फ दो बार। हाँ, इन दो सालों में कम से कम पाँच या छः बार मैंने इसकी निराई गुड़ाई अवश्य कराई है। बाकी और मैं इसमें कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ नहीं डाली है और रिजल्ट आपके सामने है। इसलिए मेरा कहना यह है कि ये एक मिथ्या है कि बीजू पौधा चार साल में, छः साल में, आठ साल में फल देता है। मैं इस बात को नहीं मानता, ये सिद्ध हो गया है मेरे इन दो साल के पौधों के देखने के बाद। इसलिए आप लोग भ्रमित ना हो कि कलम का पेड़ ही बेस्ट होता है। कलम के पेड़ से इसकी लाइफ तीन गुना ज़्यादा होती है, सबसे बड़ी बात यह है। इसका पौधा का आकार उससे बहुत ज़्यादा बड़ा होता है, फल बहुत ज़्यादा आता है। इतना कलम के पेड़ पे, पहली बात तो कलम के पेड़ की जो साइज है इससे बहुत छोटा होता है, और जब पेड़ छोटा होगा तो उस पर फल भी कम आएगा। तो मेरा सभी किसान भाइयों से ये निवेदन है कि किसी के भ्रम में ना आए, पहले ट्राई करें, देखें। बस यही मेरा आप लोगों को संदेश था, यही वीडियो बनाने का मेरा एक पर्पस था। धन्यवाद।
तो किसान भाइयों, ये थे श्री भूदेव सिंह त्यागी जी, जो बसी खुर्द मुजफ्फरनगर के रहने वाले हैं। अगर किसी किसान को कोई संशय हो तो मैंने इनका नंबर दिया है, आप उस नंबर पर इनसे बात कर सकते हैं। ये केवल मेरी वीडियो देखते थे और जब इन्होंने बीजू पौधे पर वीडियो देखी तो उससे इतने उत्साहित हुए कि इन्होंने मुझे फ़ोन किया। तो मैंने कहा कि अगर आप इसका प्रमाण देना चाहते हैं तो आप इसकी मेरे को वीडियो भेजिए, जो आपके सामने मैंने प्रस्तुत की।
एक बात थोड़ी सी मैं इनकी बात से सहमत नहीं हूँ, इसकी उम्र चार गुना नहीं होती गुट्टी वाले पौधों से। डॉक्टर दिनेश पैठनकर, जो डॉक्टर पंजाब राव देशमुख कृषि विद्यापीठ के वैज्ञानिक हैं, उन्होंने मुझे ये बताया था कि बीजू पौधे की उम्र तीस वर्ष होती है। उसकी उन्होंने मुझे तीन विशेषताएं बताई थी जो मैं एक बार फिर आपसे बता रहा हूँ। इसकी उम्र तीन वर्ष होती है, इसमें रोग कम आते हैं गुट्टी वाले की अपेक्षा, और इसमें इसकी जड़ें और तना मजबूत होता है जो बहुत तेज़ हवा चलने पर ज़्यादा आपको अच्छी तरह रह सकता है, मतलब उसको कोई नुकसान नहीं होता, जबकि गुट्टी वाले पौधे में ये नुकसान होने की संभावना है ज़्यादा। फल का मुझे नहीं पता, अगर अभी पता चल जाएगा कुछ सालों में कितना फल आता है, लेकिन किसान हैं महाराष्ट्र के जिन्होंने उनको बताया है आप अच्छे पूरे दस साल के परिपक्व पौधे में दो क्विंटल तक नींबू ले सकते हैं। तो किसान भाइयों, ये थी भूदेव सिंह जी की प्रस्तुति। एक बार फिर मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि विश्वास किसी पर भी मत कीजिए, मेरे पर भी इतना विश्वास मत कीजिए। आप जो मैं प्रमाण देता हूँ आप उनकी सत्यता की जांच करिए और देखिए। एक और किसान है चंदना कोली गांव के, जो देवबंद के पास है, सहारनपुर के रहने वाले हैं, रिटायर्ड कस्टम ऑफिसर है। एक उनकी वीडियो भी मैंने दिखाई थी, बहुत अच्छा बाग है। उनके भी कुछ विचार नींबू के पौधों पर इसी प्रकार के हैं। जल्दी ही मैं उनके फार्म पर विजिट करूंगा और आप लोगों को दिखाऊंगा। तब तक के लिए विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।